Hello friends, welcome to ixamBee. I am Sushil Ragde, ex manager Reserve Bank of India. तो आप सबको पता है RBI Grade B का एग्ज़ाम अभी बहुत पास आया है। मैंने आपको ऑलरेडी डेट बताया है, अ, मतलब टेंटेटिवली एट सितंबर को इसका फेज़ वन एग्ज़ाम होगा। उस हिसाब से मुझे लगता है आप पढ़ाई स्टार्ट कर दिए हैं अपने, और सेबी का भी नोटिफिकेशन है। तो अभी अगर आपको दोनों का प्रिपरेशन करना है तो पहले सेबी पे फोकस कीजिए, और सेबी के लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। और अगर आपको सिर्फ RBI का करना है तो RBI पे आपको फेज़ वन पे फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि कंपटीशन अभी पता है आपको बहुत ज़्यादा होने वाला है इस बार, क्योंकि अभी जो लोगों का बैंक्स में सिलेक्शन हुआ है वो भी अभी कंपटीशन में है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ज्वाइनिंग के लिए पोस्टपोन किया है। आईआईटीज़ में प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, आईआईएम्स में प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, तो वो सारे लोग आएँगे और वो फेज़ वन में कंपटीशन बहुत बढ़ाने वाले हैं। तो अभी हम एक ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर Primary Dealer हम देखते हैं, बहुत बार आपने इसके बारे में न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा। तो ये जीए में भी इंपॉर्टेंट है, ईएसआई में भी है, फाइनेंस में है, और इसका डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा इंटरव्यू में। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये एक मैंने आपके लिए राइटअप लाया है, और अगर शॉर्ट नोट आता है, आपको पता है शॉर्ट नोट्स भी आता है, जैसे दस मार्क का क्वेश्चन होता है ESI FM में, और फिफ्टीन मार्क का भी क्वेश्चन होता है, ठीक है। इसके अंदर, इसके अंदर दो क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, जैसे पाँच पाँच मार्क के क्वेश्चन आ सकते हैं, और यहाँ पर पाँच पाँच मार्क के तीन भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, तीन क्वेश्चन आ सकते हैं। तो फाइव मार्क्स के लिए आपको टू हंड्रेड वर्ड्स आंसर लिखना होता है। तो अगर Primary Dealer के ऊपर कुछ आता है क्वेश्चन तो आपको ये लिखना है, और इसके बाद और मैं आपको स्लाइड दिखाता हूँ, वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो ये एक राइटअप है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे पढ़ के आपको समझाने का ट्राई करता हूँ। तो Primary Dealer, इसको पीडीबी कहते हैं, are the specialised financial entities licence by the RBI. आपको पता है पीडी का लाइसेंस मिलता है RBI to buy and sell the government securities directly from the RBI on behalf of the government, ठीक है। एक्चुअली ये किसको चाहिए होता है? ये चाहिए होता है पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को चाहिए होता है। और आपको पता है RBI क्या है, RBI is a banker to government है, यानी कि फाइनली ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी RBI की है, ठीक है। तो RBI क्या करता है, गवर्नमेंट के लिए बोरोइंग प्रोग्राम डिज़ाइन करता है ईयर के स्टार्ट में, तो उसके थ्रू ये सारा होता है। The purpose of primary dealer is to facilitate liquidity in the government securities market. Liquidity का मतलब है जिसको बेचना है, उसके लिए बायर्स चाहिए जिसको बाय करना है, सामने सेलर चाहिए, इसको कहते हैं लिक्विडिटी। ठीक है, स्टॉक मार्केट में लिक्विडिटी होता है, यानी कि आप जब चाहे तब बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। By purchasing these securities and reselling them to other investor, thus creating a more robust and stable market for the government debt instrument. Debt यानी कि आपको पता है कर्ज होता ही है, ठीक है, डेट इंस्ट्रूमेंट यानी कि कर्ज, लोन कह सकते हैं आप उसको। Introduced by the RBI in 1995, the system of PD is crucial for promoting efficient transaction with government securities market. This system ensures that there is a consistent participation from the dealers who are required to meet specific performance metrics such as a minimum turnover ratios, participation in the secondary market activities. This include bidding, underwriting and the trading government securities. ये भी उसमें include होता है। The primary dealers are generally subsidiaries of major banks और financial institution. ये क्या होते हैं? Subsidiaries होते हैं। Selected based on their capacity to provide the substantial support to the market liquidity. Through their activities, primary dealers play a pivotal role in supporting the government's borrowing, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा ये वाला borrowing needs and enhancing the overall trading environment of the government securities. तो ये आपको ऐसे कैसे लिखना है और आगे भी मैं एक आपको स्लाइड दिखाऊंगा, उसका कंटेंट आप लिख सकते हैं। आप यहाँ पर जैसे एसएलआर के बारे में भी लिख सकते हैं, गवर्नमेंट का जो रोल होता है, मतलब आपको पता है बजट में आपने देखा होगा कि जो फिस्कल डेफिसिट होता है, फिस्कल डेफिसिट का मतलब उतना बोरोइंग किया है। तो ये सारी चीज़ें आपको लिंक करते आना चाहिए। तो अभी ये देखिए, ये है लिस्ट ऑफ प्राइमरी डीलर्स, ठीक है, ये लिस्ट है एज ऑन 2020 है, ये लेटेस्ट अवेलेबल है। तो ये क्या है, स्टैंड अलोन प्राइमरी डीलर्स, यानी कि ये सब्सिडरीज है, जैसे ICICI securities primary dealers limited, उसके बाद ये है मॉर्गन स्टैनले है, ये नमूरा है, ये पीएनबी है, पंजाब नेशनल बैंक उसका है, एसबीआई है, STCI primary dealers limited और गोल्डमैन सैक्स है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये हमारे यहाँ पे बैंक्स की सब्सिडरीज है, इसलिए मैंने इसको रेड कलर में दिया है, ठीक है। उसके बाद बैंक प्राइमरी डीलर, तो यानी कि जो बैंक है, इसमें मैं बताता हूँ, ये रेड वाला है, ये हमारी नेशनलाइज बैंक है, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा है, कैनरा बैंक है, यूनियन बैंक है। उसके बाद जो ब्लू में है ये है आपकी, या ये प्राइवेट सेक्टर बैंक है। ये देखो, ये private sector bank HDFC, ये कोटक है, ये एक्सिस बैंक है, ये आईडीबीआई है और ये यस बैंक है। इससे आपको ये भी पता चलेगा कि कौन-कौन से बैंक्स का मार्केट में स्टैंडिंग अच्छा है। और ये है फॉरेन वाला, bank of America, Citi bank, Hong Kong HSBC, Hong Kong Shanghai banking corporation, JP Morgan, Standard Chartered bank and Deutsche bank, correct. इसका spelling D U E T S C H A, इसको कहते हैं ड्वाइश। आपको पता है जर्मनी का जो दूसरा नाम है वो है डॉइशलैंड। तो ये हो गया। तो आपको ये पता होना चाहिए, इंटरव्यू में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है प्राइमरी डीलर के बारे में, लेकिन लोगों को फुल आइडिया नहीं होता है, इसलिए वहाँ पे थोड़ा सा इंप्रेशन डाउन होता है।
अगर आपको इसके बारे में और भी पढ़ना है तो RBI के वेबसाइट पे आप जाएंगे एफ ए क्यूज़ में, तो यहाँ पर एक प्राइमर है, primer government securities market in India. यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन हैं, यहाँ पर भी Primary Dealer के बारे में एक्सप्लेन किया हुआ। तो इसका जो लिंक है मैं कमेंट सेक्शन में देता हूँ, वहाँ से आप ये पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये स्टार्टिंग में आया था, अ, 2020 में, उस टाइम भी मैंने इसके बारे में बताया था, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। और ये अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे मिनिमम एक या आपका 3 मार्क तक यहाँ पर फ़ायदा हो सकता है। आप फेज़ 1 पकड़िए या फेज़ 2 पकड़िए, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है ये। ये देखो, जैसे what is bond, government securities क्या है, why should one invest in G sec है, how are G S G secs issued, ठीक है, what are the open market operation, ये सारा यहाँ पे एल ए एफ है। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी। इसका जो डायरेक्ट लिंक है मैं कमेंट सेक्शन में देता हूँ, वहाँ से आपको ये पढ़ना है। और अभी मैं जो दूसरा, अ, स्लाइड के बारे में बात करता हूँ वो ये है, S B I D F H I limited is a stand alone primary dealer, ठीक है। तो ये क्या है आपका discount and finance house of India, ये जो है डी एच एफ आई जो है ये फुल फॉर्म है। और अगर आप देखेंगे ये क्या है, देखो ये an institution created by RBI to support book building process in primary auctions of government securities and provide necessary depth and liquidity to the secondary market in the government securities. Company subsidiary of SBI है, लेकिन इसको फॉर्म किया है RBI ने, created out of amalgamation in two zero, uh, two thousand four of two leading players in the domestic money and debt market. तो RBI ने जो प्रमोटेड किया है D discount finance house of India limited and SBI gilts, a subsidiary of India's largest commercial bank. It is one of the major players in the primary dealers. तो ये आप यहाँ पे नंबर्स यहाँ पे देखने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। A primary dealer, the company trades in treasury bills, government securities, state development loans, corporate bonds, short term money market instruments, certificate of deposit, commercial paper, intercorporate deposits, call and notice and term money. It is very active in retailing of government securities including small lots, ठीक है। और इसके ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये एक्चुअली प्राइवेट है, correct. S B I D H F L limited ये प्राइवेट है, लेकिन इसका जो हेड होता है is manage by M D and C E O and official of the rank of chief general manager in S B I. और ओवरऑल गाइडेंस जो होता है वो board of directors chaired by the M D corporate and banking and subsidies of S B I. आपको पता है 4 एम डी होते हैं एस बी आई में, उनमें से एक जो है वो इसके, इसको देखते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और वो एमडी में से ही आगे जाके एक चेयरमैन बनता है। उसके नीचे 9, 10, 11, 12 तक डीएमडी रहते हैं, डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर, और उसके नीचे रहते हैं सीजीएम्स। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इस तरीके से काफ़ी सारे कंसेप्ट हम यहाँ पर आपके लिए लाएंगे। इसके बारे में आपको कुछ क्वेश्चन पूछना है या आपको कुछ वैल्यू एडिशन करनी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.